Hello everyone, welcome back to the Rana Academy. So आज आप लोगों का फिर से स्वागत है मेरे episode number two of doubt session and chit chat. तो बिना कोई टाइम वेस्ट किए चलिए शुरू करते हैं। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूं उन बच्चों का मूल मंत्र जो कोई भी कंपटीशन को आसानी से क्लियर करते हैं, या अगर हम बात करें कि कोई भी एग्जाम होता है, चाहे नॉर्मली बोर्ड का भी एग्जाम होता है, तो बहुत अच्छे नंबरों से वो पास होते हैं। तो वो बेसिकली क्या मूल मंत्र है? देखिए, मुझे लगभग तेरह से चौदह साल हो चुके हैं फिजिक्स पढ़ाते हुए, और कितने ही बच्चे हैं जिनकी मैंने हेल्प करी है आई आई टी बनने में, कितने ही बच्चे हैं जिनके हमने हेल्प करी है मेडिकल एग्जामिनेशन को क्रैक करने में। तो इन सभी बच्चों का जिन्होंने आईआईटी को क्रैक किया है या जिन्होंने मेडिकल एंट्रेंस एग्जामिनेशन को क्रैक किया है, उन सबका एक ही मूल मंत्र होता था और वो है आपकी consistency, which is very very important. देखिए, सुनने में वर्ड लगता है कि कुछ भी नहीं है, बट एक्चुअली में यही सबसे इंपॉर्टेंट वर्ड है समझने के लिए। कंसिस्टेंसी का मतलब होता है लगातार मेहनत करना, लगातार मेहनत करना। देखिए क्या होता है कि कभी-कभार हम क्या करते हैं कि एक दिन बैठ करना बहुत सारा कुछ पढ़ लेते हैं, मतलब लगभग हम चार पांच घंटे या छह सात घंटे इकट्ठे पढ़ लेते हैं और हमें लगता है कि आज हमने बहुत पढ़ लिया है, तो आने वाले एक दो दिन के अंदर हम थोड़ा सा रिलैक्स कर सकते हैं, ठीक है। तो ऐसा करने से क्या होता है कि आपने जितनी भी मेहनत की होती है, वो जो छह सात घंटे पढ़कर आपने जो चीज सीखी होती है, वो दो दिन के अंदर अंदर ही आप वो भूल जाते हो, उसका कोई फायदा नहीं होता। देखिए, आपको एक बात समझना पड़ेगा which is very very important, वो ये है कि चाहे आप दिन में तीन से चार घंटे ही पढ़ो, बट सबसे इंपॉर्टेंट है कि रेगुलर पढ़ो। मेरे पास कई सारे स्टूडेंट्स आते हैं जो ऐसे बोलते हैं सर मैं बहुत कोशिश करता हूं, बट कभी-कभी कोई सब्जेक्ट है, जैसे मान लो फिजिक्स से ले लेते हैं, कि मुझे समझ में नहीं आता। कभी-कभी होता है कि मुझे बहुत अच्छी तरह समझ में आ जाता है, फिर कुछ दिनों बाद जब मैं देखता हूं तो मुझे अच्छे से समझ में नहीं आता। तो इसकी वजह क्या है, इसका रीजन क्या है? तो मेरा उनसे सिर्फ एक ही सवाल होता है कि क्या आप रेगुलर वे में प्रैक्टिस कर रहे हो? तो आप मानेंगे नहीं, 99% बच्चों का यही कहना होता है कि नहीं, हम एक दिन बैठते हैं, अच्छे तरीके से तैयारी करते हैं और दो तीन दिन के बाद जाकर हम फिर से जब फिजिक्स उठा के देखते हैं तो हमें लगता है पता नहीं ये क्या चीज है। तो उसकी प्रॉब्लम ये आती है कि जब नेक्स्ट लेक्चर पे जाते हैं तो वो लेक्चर निकल चुका होता है, पिछला कवर नहीं होता या पीछे पिछले वाला याद नहीं होता, जिसकी वजह से आप पीछे छूट जाते हो। तो जब ऐसी चीजें इकट्ठी होनी शुरू हो जाती हैं तो हम सोचते हैं काम करते हैं अभी के अभी ना ये चैप्टर ड्रॉप करते हैं, जब नेक्स्ट चैप्टर सर स्टार्ट करेंगे ना तब हम उसके साथ तैयारी करनी शुरू करेंगे। और आप में से आप सच सच बताना, आप लोगों में से कितनों ने ऐसा किया है कि जब आपका पेपर, जब आप पेपर दे के आते हो और आपको लगता है कि आपने पेपर अच्छा नहीं किया, फिर आप ये कहते हो बस इस बार इस साल तो मैंने बहुत अच्छे से तैयारी करनी है।
बट वो साल कभी भी आपका आया नहीं है। फिर क्या करते हो, जैसे कोई नया साल आपका स्टार्ट होता है, आप बस स्टार्टिंग में तो लग जाते हो पढ़ना, फिर धीरे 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 डिस्ट्रैक्शंस की वजह से आप कंसिस्टेंट वे में तैयारी नहीं करते, फिर एंड में जब पेपर आते हैं उसके बाद आप तैयारी करनी शुरू करते हो, राइट। देखिए, मैंने जैसे आपको कहा कि मेरे पास कई ऐसे स्टूडेंट थे जिन्होंने आईआईटी क्लियर करी, जिन्होंने मेडिकल एग्जामिनेशन क्लियर किया। आप और कई बार मैंने उन बच्चों का सेमिनार भी करवाया है अपने उन स्टूडेंट्स के लिए जो बिल्कुल नए हमारे पास आते हैं पढ़ने के लिए। तो उन सबका सिर्फ एक ही कहना था और वो सिर्फ यही था कि हम कंसिस्टेंट वे में तैयारी करते हैं। मतलब ये कि हमेशा वो क्या करते थे कि रोज की रोज उन्होंने टाइम बांधा होता कि मैंने इतना आपको फिजिक्स का देना है, इतना केमिस्ट्री का, इतना मैथ्स का देना है, इतना बायो को देना है, मतलब जो भी आप सब्जेक्ट पढ़ते हो आपके अकॉर्डिंगली। इलेवन ट्वेल्थ की अगर मैं बात करता हूँ तो उसके अंदर क्या होता है कि बच्चों ने क्या सेट किया हुआ था कि सर हम क्या करते हैं, जो आप पढ़ाते हो पहले हम तो वही साथ के साथ रेगुलर स्टडी करते हैं, ठीक है। मान लो किसी दिन हमारे पास प्रैक्टिस शीट नहीं है तो हम जो पिछला हमने किया होता है उसको हम रिवाइज करते हैं, बट हम रेगुलर डेढ़ घंटा जरूर देते हैं आपके फिजिक्स को। इवन डेढ़ घंटा हम देते हैं केमिस्ट्री को, डेढ़ घंटा देते हैं हम अपने मैथमेटिक्स को, और अगर मेडिकल का स्टूडेंट है तो वो डेढ़ घंटा देता था अपने बायो को। सो, कहने का मतलब क्या हुआ, अगर आप कुल मिला के देखें तो कितना टाइम हुआ, साढ़े चार घंटे आपके पास होते हैं। तो वो दिन के लगातार साढ़े चार घंटे लगाता है पढ़ने के लिए रेगुलरली। आप लोग क्या करते हो कि मान लो आपने दो दिन नहीं पढ़ा, आप सैटरडे संडे आया, आपने छह घंटे पढ़ डाले, अगले फिर अगले दिन भी आपने मान लो छह घंटे पढ़ डाले, टोटल कितने हुए आपके, बारह घंटे हुए ना। अब साढ़े चार घंटे के हिसाब से मंडे से आप अपना सैटरडे तक की कैलकुलेशन कर लीजिए। जब आप कैलकुलेशन करेंगे तो आपके पास कितना टाइम बनेगा, इस बारह घंटे से तो ज्यादा बनेगा ना, कम तो नहीं बनेगा। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे क्या है, सबसे इंपॉर्टेंट बात ये होती है कि जब हम एक रेगुलर किसी सब्जेक्ट के साथ टच में होते हैं ना, तो हमें चीजें समझ आनी शुरू हो जाती है। जब भी मैं एक नया टॉपिक देखता हूं तो मुझे मेरी जो पुरानी नॉलेज होती है वो हेल्प करती है नए नॉलेज को समझने के लिए। अगर आप बीच में ब्रेक डाल दोगे तो जब आप कोई नया टॉपिक करोगे तो पिछली नॉलेज तो आपको बिल्कुल धुंधली हो चुकी है, वो तो आपको याद ही नहीं है, तो अगली नॉलेज को आप कैसे समझोगे। तो इसलिए कंसिस्टेंट होना बहुत ही ज्यादा जरूरी होता है। अगर आप कोई भी सब्जेक्ट की बात करो, आप कहते हो मुझे फिजिक्स समझ नहीं आती, कोई बात नहीं, रोज की रोज डेढ़ घंटा फिजिक्स को टाइम देना शुरू कर दीजिए, रोज दीजिए, एक बार नहीं समझ आएगा, दो बार नहीं समझ आएगा तो क्या हो गया, है तो सब्जेक्ट ही ना। देखिए हर एक सब्जेक्ट के ना अपना एक नेचर होता है। जैसे कि अगर आप मैथमेटिक्स की बात करते हो तो आपको बहुत ज्यादा न्यूमेरिकल्स की प्रैक्टिस करनी पड़ती है, ये बात सही है कि नहीं है। अगर आप फिजिक्स की बात करते हो तो इसमें आते हैं ढेर सारे कॉन्सेप्ट्स। अगर आप कॉन्सेप्ट्स को ही नहीं समझोगे और समझने के बाद अगर आप उसकी एप्लीकेशन की प्रैक्टिस नहीं करोगे, मतलब न्यूमेरिकल की प्रैक्टिस नहीं करोगे, अगर आप उसको अप्लाई करके नहीं देखोगे कॉन्सेप्ट्स को, तो आपको, आप कैसे कह सकते हो कि आपको वो सब्जेक्ट अच्छे से आ जाएगा।
तो अगर आप सब्जेक्ट को अच्छे से समझना चाहते हो, कोई भी सब्जेक्ट समझना चाहते हो, तो पहले तो रेगुलरली उसको टाइम देना शुरू करिए, रेगुलरली। और इसी को कहा गया है कंसिस्टेंसी। तो एक बात हमेशा याद रखना कि सक्सेस का मंत्र होता है कंसिस्टेंसी, मतलब हमेशा आपने कंसिस्टेंट रहना है। जब आप कंसिस्टेंट रहेंगे तो मैं आपको वादा करता हूं, आप खुद देखोगे ये चीज कि आफ्टर वन और टू वीक के आपको ऐसा एहसास होगा कि हाँ यार ये पर्टिकुलर सब्जेक्ट तो मुझे आ गया, मैं ऐसे ही इस चीज से डर रहा था। बात समझ में आए ना? और बाकी बात रहेगी फिजिक्स की, तो मैं आप लोगों की यहाँ पे हेल्प कर ही रहा हूं। अगर आपको मान लीजिए किसी पर्टिकुलर क्वेश्चन में कोई डाउट है, कोई प्रॉब्लम है, तो यहाँ देखिए मैं आपको यहाँ पे अपना जीमेल एड्रेस दे रहा हूं, तो यहाँ पर अपना जो डाउट है वो स्कैन करके क्लिक करके डाल दीजिए, क्या दिक्कत है? आपको मैं जो उसका सोल्यूशन है वो साथ के साथ वापस कर दूंगा। आप में से कई यहाँ पे सब्सक्राइबर्स हैं जिन्होंने मुझे मेल किया है, मैंने साथ के साथ उनका जो आंसर्स है वो लिख के उनको दे दिए, ठीक है ना। तो अब मेरी बात प्लीज समझने की कोशिश करो। नंबर वन, एक तो आपने हमेशा अपने कोई भी काम करना है उसमें कंसिस्टेंट रहना है, खासतौर में पढ़ाई में तो ये की मंत्र ही होता है कंसिस्टेंट रहना, ठीक है। आपने अपना पहले तो आपने ये सोचना है, पहली बात अगर आप एट्थ नाइन्थ टेंथ की बात करते हो तो ऑब्वियस है कि आपके पास बहुत सारे सब्जेक्ट्स हैं, तो हर एक को डेढ़ घंटा तो नहीं आप दे सकते, ये बात तो आप भी जानते हो, ये मैं भी जानता हूँ। तो आप अपने हिसाब से सोच लो कि ठीक है मुझे 45 मिनट्स देने हैं फिजिक्स को रोज के, या 45 केमिस्ट्री को देने हैं, 45 मैथ्स को देने हैं, बट रेगुलर करना है। मान लो अगर स्कूल में आपको काम नहीं दिया हुआ, मान लो ट्यूशन में आपको काम नहीं मिलता है, तो उसका मतलब क्या हुआ, आप आराम से थोड़ा ना बैठोगे, आपने जो पिछला कर लिया है उसको रिवाइज करो उस 40-45 मिनट्स के अंदर। तो इससे क्या होगा कि आप रेगुलर बुक के टच में रहोगे, आप जितना पढ़ाई के टच में रहोगे आपको उतने ही चीज अच्छे तरीके से आनी शुरू हो जाएगी। I hope आपको ये मेरी जो बात होगी आपको समझ में आ गई होगी, एंड I think आपको शायद ये जो मेरी बातें हैं आप थोड़ी सी हेल्पफुल रहेंगी, ठीक है। तो चलिए, ये तो था आज हमारा CHIT CHAT SESSION। अब हम बात करते हैं DOUBT SESSION की। तो सबसे पहला सवाल जो मुझसे पूछा गया है वो है ये। ओके, सो आदित्य शुक्ला जी ये पूछते हैं, कहते कि sir in exam if it is asked to tell how many motion are in body, so what answer I shall give, rotational and translational और rotational, translational, vibrational? As in chapter 2 it had written that a body can have three types of, uh, motion, but in fourth chapter it had given that a rigid body has two types of motion. So देखिए क्या है कि ये बात बिल्कुल सच है कि हम बेसिकली तीन तरह के मोशन को स्टडी करते हैं। सबसे पहले हमारे पास होता है ट्रांसलेशनल, ठीक है, जिसका मतलब क्या होता है कि जो बॉडी है वो स्ट्रेट पाथ पे आपकी मूव कर रही है। दूसरी होती है हमारे पास रोटेशनल, मतलब अगर जो बॉडी देखें तो वो क्या कर रही है, वो रोटेट कर रही है अबाउट अ फिक्स्ड एक्सिस। और नंबर तीसरा होता है वाइब्रेशनल, जिसमें जो बॉडी है वो वाइब्रेट करती है about its mean position, to and fro motion होता है अबाउट इट्स मीन पोजीशन।
देखिए आपके सिलेबस के अकॉर्डिंगली हम बेसिकली इन दो टाइप के मोशन को स्टडी करते हैं, ट्रांसलेशनल एंड रोटेशनल। तो पेपर में अगर पूछते हैं टाइप ऑफ मोशंस के बारे में तो आप ट्रांसलेशन एंड रोटेशन लिखेंगे। लेकिन जब आप बात कर रहे हो rotational, translational, vibrational in chapter 2, तो प्लीज थोड़ा ध्यान से देखना, वहां पे काइंड्स ऑफ काइनेटिक एनर्जी दी गई है। तो वहां पे तीन तरह की काइनेटिक एनर्जी की बात हो रही है, rotational kinetic energy, translational kinetic energy and vibrational kinetic energy. ठीक है, तो जब हम मोशन की बात करेंगे तो सिर्फ ये दो ही मोशन के बारे में आपने बताना है। Is that okay? तो चलिए अब मैं आपको बताता हूं अपना नेक्स्ट डाउट। तो इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में कहते हैं a body of mass m falls down through a height h, obtain an expression for the work done by the force of gravity. देखिए बहुत ही आसान क्वेश्चन है। देखिए सबसे पहले देखिए मेरे पास क्या है, अ बॉडी है जिसका मास क्या है, m है। तो अब हमने क्या किया, अब देखिए सबसे पहली बात, कौन सी फोर्स है जो रिस्पॉन्सिबल है इस बॉडी को नीचे लाने के लिए, वो है द फोर्स ऑफ ग्रेविटी। क्या है? Force of gravity. And force of gravity को फाइंड करने का फॉर्मूला होता है mass into acceleration due to gravity, that is mg। अब देखिए वो फॉल कर रहा है, ऊपर से नीचे गिर रहा है, राइट? और कितना ये डिस्प्लेस हुआ बेटा, ये हमारा एच डिस्प्लेस हुआ, ऊपर से नीचे ऐसे आ रहा है। देखो force of gravity and displacement इन दोनों की डायरेक्शन सेम है ना, तो थीटा आपके पास हो जाएगा 0 डिग्री। सो वर्क डन हो जाएगा F into S cos of 0 degree. Cos 0 1 होता है, फोर्स हमारा mg हो गया, और कितना डिस्प्लेस हुआ, ये आपका h डिस्प्लेस हुआ। तो देखिए ये है आपका वो एक्सप्रेशन जो आप बेसिकली पूछ रहे थे। Is that okay? तो चलिए अब हम अपने नेक्स्ट डाउट की तरफ चलते हैं। सो नेक्स्ट डाउट में कहते हैं कि, uh, differentiate between watt and watt hour. Okay, so देखिए जब हम बात करते हैं ना बेटा वॉट की, तो वॉट बेसिकली पावर का यूनिट होता है, पावर का यूनिट होता है, ठीक है। और पावर क्या होता है बेटा, ये होता है work done divided by time. Clear? अब वर्क डन का यूनिट क्या होता है, जूल, और टाइम का यूनिट क्या होता है, एसआई यूनिट बेसिकली वो सेकंड होता है। तो देखिए अगर मैं आपको कहता हूं कि मेरे पास 100 वॉट का बल्ब है, सपोज मेरे पास 100 वॉट का बल्ब है, सो इसका मतलब ये होता है कि ये 100 जूल ऑफ एनर्जी कंज्यूम करेगा इन 1 सेकेंड, ठीक है। अगर 100 वॉट का बल्ब है तो मतलब 100 जूल ऑफ एनर्जी वो कंज्यूम करेगा इन 1 सेकेंड, तो वो मतलब होता है वॉट का। तो जब हम बात करते हैं वॉट आवर की, वॉट आवर की, सो बेसिकली ये यूनिट होता है इलेक्ट्रिकल एनर्जी का, इलेक्ट्रिकल एनर्जी का। सो देखिए, तो जब हम बात करते हैं 1 आवर की, तो 1 आवर का मतलब क्या हुआ, 1 आवर का मतलब होता है 3600 सेकेंड। सो यहां पे आ जाएगा वॉट इंटू 3600 सेकेंड।
और जब इसको सॉल्व करूंगा तो ये आएगा 3600 वॉट सेकेंड, वॉट सेकेंड। अब आप देखिए यहाँ पे वॉट, ये सेकेंड मल्टीप्लाई होगा तो क्या मिलेगा, जूल मिलेगा। तो इसका मतलब लिख सकता हूं 3600 जूल। अब इसका मतलब क्या हुआ, मैं आपको मतलब समझाता हूं, प्लीज थोड़ा समझने की कोशिश करना। अगर मान लीजिए मेरे पास अप्लायंस है, ठीक है, वो 1 वॉट आवर एनर्जी यूज करता है। 1 वॉट एनर्जी का मतलब हुआ कि अगर मान लीजिए मेरे पास एक अप्लायंस है, ठीक है, उसकी पावर जो वो यूज करेगा वो बेसिकली कितना पावर का है, वो मान लो 1 वॉट का बल्ब है, 1 वॉट का बल्ब है। आपने उसको 1 घंटा यूज किया, जब आप उसको 1 घंटा यूज करेंगे ना, तब 3600 जूल ऑफ इलेक्ट्रिकल एनर्जी आप यूज करेंगे उस 1 घंटे के अंदर, ठीक है। तो ये होता है वॉट आवर। ये डिफरेंस है बेटा वॉट का और ये है वॉट आवर का। आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। तो चलिए अब हम अपना नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, कहते हैं कि sir why do we need to take another triangle for removing slope and can't we do P Q by Q O, this is written in our text book. देखिए मैं एक्चुअली वो टेक्स्ट बुक के अकॉर्डिंगली आपको बता दूं। देखिए बेटा सबसे पहले ना आपको ये बात समझनी है कि हमें फॉर्मूला याद नहीं करना, it is not a formula. देखिए जब मैं स्लोप के बारे में बात करता हूं ना, तो उसका मतलब होता है change in Y upon change in X, change in X मतलब ये कि देखिए अगर ये वाई एक्सिस है, ये आपकी एक्स एक्सिस है और मेरे पास कोई ग्राफ है, तो y में कितना चेंज आ रहा है विद रिस्पेक्ट टू x। तो अगर आप चाहें तो दो एक्सट्रीम पॉइंट लेकर भी वो चीज फाइंड कर सकते हो, अगर आप चाहें तो किसी भी दो पॉइंट को लेकर भी आप उसको स्टडी कर सकते हो। तो ये आपके ऊपर डिपेंड होता है। अगर तो ये स्ट्रेट लाइन है तो कोई भी और कहीं पे भी दो पॉइंट ले लो, आपका जो स्लोप है हमेशा सेम आता है, इसलिए कोई फर्क ही नहीं पड़ता आप क्या कर रहे हो, ठीक है। सो आप अगर ये कहते हो ना P Q by Q O ये करना है, तो प्लीज ऐसा मत करना, क्योंकि आपको, अ, ये कोई फॉर्मूला नहीं है, ये कोई फॉर्मूला नहीं है, वो actually change in Y and change in X को ही बता रहा है अपने उस वैल्यू से कि पी क्यू लेंथ ले लो, यहाँ पे क्यू ओ लेंथ ले लो, वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर दो और आपका स्लोप आ जाएगा। सो बेसिकली आप वाई में चेंज देख रहे हो एक्स के विद रिस्पेक्ट टू, ठीक है। तो चलिए अब हम अपना नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि sir I am Dhruv Malhotra and I have a doubt from page number 13 of book point number 3। अरे बहुत अच्छे तरीके से आपने एक्चुअली डाउट पूछा है, क्योंकि देखिए जब आप डाउट पूछते हो इट इज बेटर कि आप मुझे बहुत स्पेसिफिकली वो जगह बताओ ताकि मैं आराम से वो डाउट को देख भी सकूं। नेक्स्ट वो कहते हैं कि it has been stated that a body of weight W can be considered a point of particle of W at its centre of gravity. Sir, can you please tell me what is point particle and what does this statement mean? तो देखिए मैं आपको बड़े अच्छे से आराम से ये बात समझाता हूं, समझने की कोशिश करना। देखिए मान लीजिए कि मेरे पास ना एक नाइफ एज है, ठीक है, और इस नाइफ एज के ऊपर मैं अपने बॉडी को बैलेंस करना चाहता हूं। मान लीजिए कि मेरे पास ये एक स्केल है जिसकी लेंथ है 100 सेंटीमीटर, ठीक है। अब अगर मैं आपसे बोलूं कि अगर आपने इसको बैलेंस करना है तो कौन से पॉइंट पे जाके ये बैलेंस होगा, आप बोलेंगे सर एक काम करो इसको 50 सेंटीमीटर पे रखो तो ये बैलेंस हो जाएगा। देखिए आप ऐसा क्यों बोल रहे हो, इसका रीजन क्या है? इसका रीजन ये है क्योंकि अगर मैं यहां पे कोई पॉइंट कंसिडर करता हूं एट ए डिस्टेंस एक्स, तो उतने ही मास का एक पार्टिकल यहां पर भी होगा उतने ही डिस्टेंस पे, जो इसकी क्लॉकवाइज मूवमेंट को काउंटर बैलेंस करके इसको क्या कर देगा, बैलेंस कर देगा। क्लियर? उतने दूर पे यहां पे अगर मैं लूंगा तो यहां पर भी एक होगा जो एंटी क्लॉकवाइज मूवमेंट देगा, वो इसको काउंटर बैलेंस कर देगा, जिसकी वजह से फिर से स्टेबल हो जाएगा। तो ये 50 सेंटीमीटर क्या है? तो 50 सेंटीमीटर एग्जैक्टली वो पर्टिकुलर पॉइंट है जहां पे हम एज्यूम करते हैं कि इस पूरे स्केल का मास होगा, ठीक है। तो इसको बेसिकली पॉइंट पार्टिकल कहा गया है। ये वो पॉइंट है जहां पर इसका पूरा जो वेट है वो सपोज टू बी कॉन्सेंट्रेटेड है। तो अब हम मान लीजिए कि उसी नाइफ एज पे मैं स्केल ऐसे रख देता हूं इस तरह से, ठीक है। मतलब ये कि अब 50 सेंटीमीटर ये मेरा यहां पर है, तो आपको लगता है ये बैलेंस करेगा? बिल्कुल नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि अब आप अब क्या करोगे, आप कहेंगे सर देखिए बेसिकली क्या है कि यहां पर ना नंबर ऑफ पार्टिकल्स ज्यादा है, यहाँ पे नंबर ऑफ पार्टिकल्स कम है, तो क्लॉकवाइज इतना ज्यादा नहीं है जितना एंटी क्लॉकवाइज, जिसकी वजह से ये गिर जाएगा। आप बोलोगे ना, तो हम इसको इस तरह भी कह सकते हैं कि एक्चुअली में इस स्केल का जो वेट है जो कि 50 सेंटीमीटर में था वो लेफ्ट साइड पे आ गया है, जिसकी वजह से क्या होगा, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में ये टिल्ट कर जाएगा। सो, हम इस सारे इंडिविजुअल एक एक पार्टिकल को स्टडी करने से अच्छा क्या होता है, हम एक ऐसा पॉइंट क्यों ना कंसिडर कर लें कि जो भी बिहेवियर उस पार्टिकल का होगा वही बिहेवियर पूरी बॉडी का होगा, ठीक है ना। सो, अब देखिए यहाँ पे क्या, अब देखिए अगर आप इसी को उठाकर यहां रख दोगे, अब देखो 50 सेंटीमीटर यहाँ पे है तो इसका एक परपेंडिकुलर डिस्टेंस है जिसकी वजह से एक एंटी क्लॉकवाइज टॉर्क मिलेगा और ये टिल्ट कर जाएगा। लेकिन अगर मैं इसी को उठाकर इसके ऊपर रख दूंगा तो परपेंडिकुलर डिस्टेंस आपका जीरो हो जाएगा, टॉर्क जीरो हो जाएगा, एंड you will say कि अब ये स्टेबल हो गया, अब ये हॉरिजॉन्टल पोजीशन पर रहेगा। तो सिर्फ एक पार्टिकल को देख के देखो हम कैसे डिसाइड कर रहे हैं यहाँ पे, है ना। तो इंडिविजुअली हर एक पार्टिकल को इंडिविजुअली स्टडी करने से तो अच्छा है ना किसी एक पॉइंट को देखें। तो इसलिए हमने सेंटर ऑफ ग्रेविटी का कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस किया where whole of the mass is suppose to be concentrated. ठीक हो गया। सो ये है आपका क्वेश्चन का आंसर। तो चलिए अब हम अपना नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में कहते हैं sir I have a doubt that retardation में नेगेटिव को पॉजिटिव करते हैं तो हम पॉजिटिव को नेगेटिव भी कर सकते हैं क्या? प्लीज रिप्लाई माय क्वेश्चन। देखिए मैं आपको ना पहले बहुत अच्छे से ये बात समझा दूं प्लीज। देखिए जो नेगेटिव एक्सेलरेशन होती है ना, उसी को रिटार्डेशन कहते हैं। क्या कहते हैं? रिटार्डेशन कहते हैं। देखिए, अगर मैं कहता हूं कि acceleration is equal to minus ten metre per second का स्क्वायर, तो अगर एक्सेलरेशन के आगे माइनस का साइन आ गया तो इसका मतलब क्या हुआ? अगर एक्सेलरेशन नेगेटिव होती है तो इसका मतलब है वेलोसिटी आपकी डिक्रीज हो रही है विद रिस्पेक्ट टू टाइम, ठीक है। अगर मैं लिख देता हूं रिटार्डेशन, तो रिटार्डेशन का तो मतलब ही होता है नेगेटिव एक्सेलरेशन, इसलिए हम माइनस का साइन नहीं लगाते और सीधा लिखते हैं मीटर पर सेकंड का स्क्वायर, क्योंकि रिटार्डेशन का मतलब भी क्या है? रिटार्डेशन वर्ड मैंने जब देख लिया तो इसका मतलब ये होगा कि वेलोसिटी फिर से डिक्रीज हो रही है विद रिस्पेक्ट टू टाइम, ठीक है ना। तो अगर मान लीजिए मैं एक्सेलरेशन में यहां पॉजिटिव का साइन होता, मतलब अगर मैं नेगेटिव ना डालता, तो यहां पर फिर एक्सेलरेशन का मतलब होता है कि वेलोसिटी इंक्रीज कर रही है विद रिस्पेक्ट टू टाइम। तो अगर आपने एक्सेलरेशन लिखना है और ये बताना है कि वेलोसिटी डिक्रीज हो रही है तो माइनस का साइन यूज करिए, लेकिन अगर आप सीधा रिटार्डेशन ही लिख देते हो फिर नेगेटिव साइन मुझे डालने की जरूरत नहीं होती है, ठीक है। अगर एक्सेलरेशन लिख रहे हो तो उसमें पॉजिटिव नेगेटिव जरूरी है, क्योंकि उसका मतलब होता है वेलोसिटी बढ़ रही है या कम हो रही है, पर रिटार्डेशन का तो मतलब ही होता है कि वेलोसिटी आपकी डिक्रीज कर रही है with respect to time. I hope आपको आपके क्वेश्चन का आंसर मिल गया होगा, ठीक है। तो आज के लेक्चर के अंदर हमने कुछ सब्सक्राइबर्स के जो क्वेश्चन पूछे गए थे उनके सॉल्यूशंस को हमने डिस्कस किया है। आई होप आपको ये क्वेश्चंस और उनके आंसर समझ में आ गए होंगे। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, क्योंकि अगर आप इन वीडियोस को शेयर करेंगे तो 110% उन सभी बच्चों के पास ये वीडियो पहुंच जाएगी जो एक्चुअली में इन टॉपिक्स को अच्छे से समझना चाहता है। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much.